नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Veterinary study में। और दोस्तों बात करेंगे आज हम ahdp जो एडमिशन चल रहे हैं उसके में जो डॉक्यूमेंट के साथ में जो Proforma लगाने हैं उनके बारे में। Proforma of Affidavit कैसे डाउनलोड करना है, कैसे बनाना है और कैसे जो किसी से बनवाना है, पूरी जानकारी Proforma से संबंधित मैं आज आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी Proforma की बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर विजिट करना और जो साथी अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े वो भी ज़रूर जुड़ जाए। दोस्तों एडमिशन के लिए Proforma बहुत ज़रूरी है। जो पांच Proforma है वो कैसे डाउनलोड करें और उसमें क्या-क्या करना है और क्या नहीं करना है, पूरी जानकारी देखते हैं वीडियो में। तो दोस्तों आपको करना क्या है, डाउनलोड कैसे करना है, तो आपको सर्वप्रथम जो Rajuvas की वेबसाइट है वहाँ पर जाना है और होम पेज में जाकर जो अपना जो अकाउंट होता है वो ओपन कर लेना है। अपना है या किसी का भी अपना जो आईडी पासवर्ड रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है वो डालकर इसको अपना ओपन, ओपन कर लेना है। फिर जहाँ से आपने जो अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड किया था वहीं से आ-, वही के उसी के ऊपर आपको एक एप्लीकेशन प्रिंट, फिर अलॉटमेंट लेटर और उसके नीचे ये देखिए अदर डाउनलोड्स के नीचे लिख रखा है Proforma और फीस स्ट्रक्चर। अगर आपको फीस के बारे में जानकारी देखनी है, कौन से कॉलेज की कौन, कौन सी कितनी फीस है, तो आप फीस स्ट्रक्चर का पीडीएफ डाउनलोड कर लें, या फिर आपको Proforma डाउनलोड करना है तो या फिर तो आपको ये Proforma जो वाइट वाइट कलर दिख रहा है, अगर आप दूसरी साइड पर कहीं पर भी क्लिक करोगे तो आपका डाउनलोड नहीं होगा। आपको सीधा ही अक्षर जो शब्द लिख रखा है वाइट उसी पर क्लिक करना है, जिससे आपके पांचों के पांचों Proforma डाउनलोड हो जाएंगे। अब उन Proforma में है क्या, कौन से कैसे बनवाने हैं, मैं आपको इसकी पूरी जानकारी इसमें बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये अपने पांचों ही जो Proforma है वो डाउनलोड हो चुकी है। देखिए दोस्तों, ये एक दो तीन चार और ये पाँच, ये पांचों Proforma डाउनलोड हो चुके हैं, जिसको आप कैसे क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सर्वप्रथम तो बात ये आती है कि पांचों Proforma को इसकी पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है, जो इसमें लिख रखा है वैसा का वैसा आपको पचास रुपये के स्टाम्प पर टाइप करवाना है। जैसा इसमें लिख रखा है वैसा का वैसा कंप्यूटर के द्वारा, लैपटॉप के द्वारा जैसे भी आप करते हो उस हिसाब से आपको क्या करना है, इनको फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीनों को आपको पचास रुपये के स्टाम्प पर टाइप करवाना है, यानी कि उस पर प्रिंट करवाना है, टाइप करवा के उसकी प्रिंट निकालनी है पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर। पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर मैं आपको यही बात बार बार बोलूँगा कि पचास रुपये के स्टाम्प पर आपको टाइप करवाना है, जिस पर आपके नोटरी भी होनी चाहिए, इम्पोर्टेंट नोटरी ज़रूर करवाना, भूल मत जाना कि उस पर नोटरी ज़रूर करना, करवाना वकील के साथ में। और आपका ये डिक्लेरेशन बाय the Student proforma of affidavit first और proforma affidavit second, declaration by the parents और गार्ड या गार्डियंस, और ये आपका Proforma of Affidavit थर्ड, जिसमें AHDP पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले सभी अभ्यर्थियों को आवश्यक रूप से पचास रुपये राशि के गैर न्यायिक स्टाम्प पेपर पर प्रस्तुत करना है। ये तो आपको करना ही है, लेकिन आपको इसके अलावा ये तीनों को पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर टाइप करवा के इसके प्रिंट निकालने हैं। फिर इसको आपको जैसा इसमें पूछा गया उस हिसाब से आपको भरकर अपने सिग्नेचर करके इसको कंप्लीट करना है डॉक्यूमेंट के साथ में। तो ये तो बात हुई अपने फर्स्ट के तीनों Proforma के बारे में। और दोस्तों अगर आपको और किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि डॉक्यूमेंट बहुत ज़रूरी है एडमिशन के समय। डॉक्यूमेंट बहुत ही ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है एडमिशन के सम, समय। इसके अलावा आपका कोई एडमिशन नहीं होगा और आपका एडमिशन रद्द हो सकता है अगर आपके पास डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है तो। और दोस्तों अब Proforma आता है एफिडेविट नंबर फोर्थ। तो दोस्तों फोर्थ में आपको वैसे ही आपको दिख जाएगा कि इसमें लिख रखा है कि हेल्थ सर्टिफिकेट। तो दोस्तों कई सारे छात्रों का सवाल रहता है कि ये हेल्थ सर्टिफिकेट कैसे बनाए और कहाँ से बनवाए। तो आपको ये हेल्थ सर्टिफिकेट इसकी प्रिंट निकालनी है, फिर आपको अपने नज़दीकी जो सरकारी हॉस्पिटल है या फिर कोई गवर्नमेंट डॉक्टर है उनके पास जाना है और उनको कहना है कि हमें हेल्थ सर्टिफिकेट बनवाना है। तो उनको ये जो प्रिंट है वो दे देनी, जिससे वो स्वयं इसको भरकर आपको दे देगा और वो अपने सील और सिग्नेचर करके आपको दे देगा। ये आपका ओरिजिनल हेल्थ सर्टिफिकेट बन जाएगा। जैसा वो आपको पूछता है बायोडेटा अपना बता देना, हाइट, वेट, विजन, डिस्टेंस जो भी आपको पूछा जाता है वो बताकर अपने सिग्नेचर करके और उनके जो गवर्नमेंट सील और वो अपने सिग्नेचर करके आपको दे देगा। तो ये आपका ओरिजिनल हेल्थ सर्टिफिकेट बन जाएगा। और लास्ट Proforma आता है पाँचवा नंबर, ये सिर्फ ओबीसी जो कैंडिडेट कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी में आते हैं सिर्फ उन्हीं को बनवाना है। बाकी सबको जो फर्स्ट के चारों ही Proforma तैयार करने, जिनमें से तीन फर्स्ट वाले पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर टाइप करवाने हैं, उसके बाद उसको भरना है या फिर टाइपिंग के समय आप भर भर सकते हो। और चौथा नंबर वाला आपको हेल्थ सर्टिफिकेट बनवाना है डॉक्टर के द्वारा। और जो फाइव नंबर का है वो आपको जो ओबीसी कैंडिडेट है, जो ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, सिर्फ उन्हीं को बनवाना है, जिसमें लिख रखा है कि ओबीसी आवेदकों के लिए जिनका जाति प्रमाण पत्र, आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट का सॉरी कास्ट सर्टिफिकेट आवेदन के अंतिम दिनांक से एक वर्ष से ज़्यादा पुराना, जब आपने आवेदन किया था, जब इसके फॉर्म निकले थे उस दिन से अगर एक साल अगर पुराना है आपका कास्ट सर्टिफिकेट तो आपको ये भी Proforma लगाना है इसके साथ में। अगर आपका एक साल पुराना है Proforma तो ये आपको भी ये भी आपको इसके साथ में लगाना है। अगर आपका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं है और नहीं है तो आपको ये फाइव नंबर वाला Proforma नहीं भरना है। और फर्स्ट के तीनों तीनों स्टैम्प पेपर पर और ये चौथा हेल्थ सर्टिफिकेट ये करके आपको डॉक्यूमेंट के साथ में इम्पोर्टेंट और अनिवार्य रूप से लगाना है। दोस्तों ये तो बात हुई अपने परफॉर्मे की। और उसके अलावा दोस्तों आपको इसके दो सेट तो आपको इसके फ़ोटोकॉपी के निकालने हैं सबके, जितने भी आपके पास डॉक्यूमेंट है, आधार कार्ड से लेकर बैंक डायरी से तक, आपको आधार कार्ड और बैंक डायरी भी इसके साथ में ज़रूर लगानी चाहिए डॉक्यूमेंट के साथ में, ये भी आगे मांगते हैं। अगर आपके पास बीपीएल राशन कार्ड जिसको बोलते हैं वो भी है, एपीएल बीपीएल, तो वो भी लगा देवे आवश्यक रूप से अपनी सुविधा के लिए। और आपको इसके दो दो सेट तो आपको निकल निकालने हैं जो कॉलेज में जमा होंगे। इसके दो सेट फोटोकॉपी के और ओरिजिनल सेट आपका कॉलेज में जमा होगा। और इसके अलावा आपको एक सेट और निकालना है फोटोकॉपी का, जो अपने पास में रखना है अपनी सुविधा के लिए, कहीं पर भी आपकी आपको इसकी आवश्यकता पड़ती है। तो दोस्तों ये मैंने पूरी जानकारी के साथ में बताया Proforma के बारे में। और अगर आपको कुछ जानने की ज़रूरत हो तो आप हमें कमेंट करें करके ज़रूर बताना, हम आपको इसका जवाब देने की कोशिश ज़रूर करेंगे और आपकी सब जो समस्या है उसको ज़रूर सोल्व करेंगे। और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा ज़रूर देखने देखने के लिए और हमारे चैनल के साथ में ज़रूर जुड़े रहिए। धन्यवाद।